Hey friend, welcome back to my YouTube channel mister Dkay. And आज हम जिस शेयर के बारे में बात करने जा रहे हैं वो arihant capital markets limited. जी हाँ, ये एक फाइनेंस एंड इन्वेस्टमेंट सेक्टर की कंपनी है। अगर बात करूँ इसके करंट प्राइस तो आप देखोगे नाइन्टी फोर रुपये इसका करंट प्राइस है और आज हम इसके अंदर सेवेंटी फाइव परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। ये सेवेंटी फाइव परसेंट की आपको क्यों गिरावट देखने को मिल रही है, इसका रीज़न भी मैं आपको बताऊंगा। अगर बात करूँ मैं इसके अंदर गिरावट की तो आपको पता ही होगा आज कंपनी ने जो है फाइव रेशो वन में स्टॉक स्प्लिट दिया है। जी हाँ, पाँच रेशो एक में जो है स्टॉक स्प्लिट दिया है। अगर आपके पास इसका एक शेयर है तो आपको स्टॉक स्प्लिट के रूप में पाँच शेयर मिलेंगे। इसी कारण हमें जो ये गिरावट देखने को मिल रही है। इसे हम गिरावट नहीं कह सकते, एक प्राइस एडजस्टमेंट है, क्योंकि आप देखोगे पहले जो इसका एक शेयर का प्राइस था वो चार सौ पिचहत्तर रुपये था इसकी प्रीवियस क्लोजिंग, और लेकिन अब हमें जो शेयर मिल रहा है एक शेयर सिर्फ और सिर्फ नाइन्टी फोर रुपये में मिल रहा है। तो इसे हम गिरावट नहीं कह सकते, ये एक प्राइस एडजस्टमेंट है। अगर बात करूँ मैं ये जो शेयर आपके अकाउंट में कब तक क्रेडिट कर दिए जाएंगे, तो इन शेयरों को आपके अकाउंट में क्रेडिट करने के लिए दो से तीन वीक का टाइम लगेगा। मैक्सिमम टाइम दो से तीन वीक लगेगा, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इससे पहले ही हमें जो है शेयर मिल जाएंगे, तो इन सबको लेकर भी आपको पैनिक नहीं होना है। अगर बात करूँ मैं क्या हमें इन शेयरों को जो है फ़िलहाल बाय करना चाहिए करंट प्राइस पर या नहीं करना चाहिए, तो उससे पहले मैं आपको इसके फंडामेंटल के बारे में बता देता हूँ। तो आइए, अगर बात करूँ मैं इसके मार्केट कैप की तो आप देखोगे नौ सौ तिरासी करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है। स्टॉक पी रेशो आप देखोगे उन्नीस का है, जो बहुत अच्छा माना जाता है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो बाईस परसेंट है। रिटर्न ऑन इक्विटी आप देखोगे बीस परसेंट है, जो कि दोनों ही बहुत अच्छी मानी जाती है। ई पी एस आप देखोगे चार रुपये तिरासी पैसे इसका ई पी एस है। पब्लिक होल्डिंग आप देखोगे पच्चीस परसेंट है और जो प्रमोटर होल्डिंग है वो चौहत्तर परसेंट है। इसकी प्रमोटर होल्डिंग बहुत अच्छी है। एफ I की होल्डिंग आप देखोगे zero point three three percent है। डी I की इसके अंदर होल्डिंग नहीं है। अगर मैं बात करूँ कंपनी के ऊपर डेट की तो आप देखोगे अट्ठावन करोड़ का कंपनी के ऊपर डेट है। एनुअल प्रॉफिट की बात करें तो थर्टीन फोर करोड़ की है। अगर बात करूँ इन्वेस्टमेंट की तो आप देखोगे ट्वेंटी करोड़ की जो इसकी इन्वेस्टमेंट है। तो इसका जो एनुअल प्रॉफिट और जो इन्वेस्टमेंट है ये बहुत अच्छी है। कंपनी का जो डेट है ये धीरे धीरे पे करती जा रही है, ये बहुत अच्छी बात है। अगर बात करूँ फ्री कैश फ्लो की तो कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो नहीं है। अगर बात करूँ कंपनी के फेस वैल्यू की तो फाइव रुपीज़ की फेस वैल्यू है। स्टॉक स्प्लिट के बाद इसकी फेस वैल्यू वन रुपये हो जाएगी। कंपनी जो डिविडेंड भी देती है वन परसेंट से। अगर बात करूँ बुक वैल्यू की तो आप देखोगे नाइनटीन रुपये इसकी बुक वैल्यू है और जिसका करंट प्राइस है वो नाइन्टी फोर रुपये है, यानी जो स्टॉक अपने बुक वैल्यू के लगभग फाइव टाइम ट्रेड कर रहा है। तो आप देख सकते हो इसके जो फंडामेंटल है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। प्रमोटर होल्डिंग अच्छी, return on equity, return on capital employed और स्टॉक पी रेशो बहुत अच्छे माने जाते हैं। कंपनी जो है डिविडेंड भी देती है। तो आने वाले टाइम में हमें जो इसके अंदर अच्छी तेज़ी देखने को मिलेगी। अगर आप यहाँ से अपनी होल्डिंग बनाकर चलते हो तो इसका जो टारगेट रहेगा आने वाले एक से दो महीने का, जी हाँ एक से दो महीने में जो स्टॉक हमें एक सौ पचास को ब्रेकआउट करते नजर आएगा। अगर बात करूँ मैं इसके लॉन्ग टर्म टारगेट के आने वाले एक से दो साल में, तो जो स्टॉक हमें आने वाले एक से दो साल में दो सौ पचास रुपये तक भी जाते देखने को मिल सकता है। तो आपको इसके साथ सिर्फ और सिर्फ लॉन्ग टाइम के लिए बने रहना होगा, तभी जो आपको इसके अंदर अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल के साथ स्टॉक जो है बहुत अच्छी पोजीशन पर है। अगर आपको वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। And thank you for watching the video.